हेलो दोस्तों, welcome to Payos Academy. आज के इस वीडियो में हम Distillation Column Design का सिक्स्थ पार्ट देखने वाले हैं, जिसमें हम McCabe Thiele Method के बारे में एकदम डिटेल में स्टडी करेंगे। तो चलो हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Payos. Learn the smarter way.
मान लो आपको एक Distillation Column Design करना है, तो उस केस में आपको कौन-कौन से पैरामीटर्स कैलकुलेट करने पड़ेंगे। एक तो आपको कॉलम का हाइट कैलकुलेट करना पड़ेगा और कॉलम का डायमीटर कैलकुलेट करना पड़ेगा। मान लो ये Distillation Column आपके पास है। देखो इस कॉलम में हमारे पास मेन कंपोनेंट कौन-कौन से होते हैं। ये आपका फीड ट्रे है। जो भी फीड ट्रे है उसके ऊपर के सेक्शन को हम Rectifying Section बोलते हैं और फीड सेक्शन के नीचे को पार्ट को हम Stripping Section बोलते हैं। ओके, अब Rectifying Section और Stripping Section के बीच में मल्टीपल Number Of trays हैं। अब अगर आपको कॉलम का हाइट कैलकुलेट करना है और मैं आपको बता दूं कि इन दो ट्रेज के बीच में कितना डिस्टेंस है वो मैं आपको बता देता हूं, तो क्या आप इस टोटल कॉलम का हाइट कैलकुलेट कर सकते हो क्या? हाँ, बिल्कुल कर सकते हो। और उसी प्रकार हमें कॉलम का हाइट कैलकुलेट करना है, जिसके लिए हमारे पास एक Graphical method है। ओके, और इस Graphical method को हम McCabe Thiele Method बोलते हैं। ओके, बहुत सारे बच्चे ये बोलते हैं कि McCabe Thiele Method में जो भी हम ट्रायंगल्स बनाते हैं वो हमें नंबर ऑफ आइडियल ट्रेस बताता है। ये कभी-कभी आपका आंसर गलत हो सकता है, इसीलिए कभी भी ये आंसर मत देना कि McCabe Thiele Method से जो आप ट्रायंगल्स बनाते हो उससे आपको नंबर ऑफ आइडियल ट्रेस मिलते हैं, क्योंकि ये डिपेंड करता है आपका जो भी Distillation Column है उसमें अरेंजमेंट कैसी है, उसमें टोटल कंडेंसर है या पार्शियल कंडेंसर है, टोटल रिबॉयलर है या पार्शियल रिबॉयलर है, इसके ऊपर आपका आंसर सही है या गलत है वो डिपेंड करता है। तो सही आंसर क्या हो सकता है? अगर आपको कोई पूछता है कि जब आप McCabe Thiele Method में ट्रायंगल्स बनाते हो तब वो आपको क्या इनपुट्स देता है, तो उसका सही आंसर रहेगा required number of ideal stages to achieve desired separation. मतलब McCabe Thiele Method हम जो भी नंबर ऑफ स्टेजेस है वो कैलकुलेट करने के लिए यूज करते हैं ताकि हमें जो भी डिजायर्ड सेपरेशन है वो मिले। क्लियर है? McCabe Thiele Method के मेन एजम्पशंस कौन-कौन से वो पहले देख लेते हैं। देखो, कोई भी Distillation Column अगर आप कंसिडर करते हो तो उसमें नंबर ऑफ ट्रेज है और हर एक ट्रे में नीचे से वेपर्स आते हैं और इस ट्रे के ऊपर जो भी लिक्विड है उसके साथ कांटेक्ट करके फिर से ऊपर चले जाते हैं। अब पहला एजम्पशन हमारा क्या रहेगा, जितने क्वांटिटी में वेपर्स इस ट्रे में एंटर कर रहे हैं उसी क्वांटिटी में वेपर्स ट्रे को एग्जिट करेंगे। मतलब यहाँ पे मान लो V1 amount of vapours tray में एंटर करें तो ट्रे से V1 amount of vapours ही ऊपर जाएंगे। इसका मतलब मान लो नीचे से V1 vapours आ रहे हैं, उसमें से कुछ लो वोलेटाइल कंपोनेंट्स के वेपर्स थे जो कि यहाँ पे कंडेंस हो गए, तो जो भी लिक्विड का पूल यहाँ पे बना है उसमें से जो भी मोर वोलेटाइल कंपोनेंट्स हैं उसके वेपर्स जनरेट होंगे और जो भी नीचे से लोअर वोलेटाइल कंपोनेंट के वेपर्स थे उसमें ऐड होके आपको सेम क्वांटिटी ऑफ वेपर्स ऊपर मिलेगी। ये आपका पहला एजम्पशन है। अगर ये एजम्पशन आपका ट्रू होना चाहिए तो आपके ये बाकी के दो एजम्पशन भी कंसिडर करने पड़ेंगे। दूसरा एजम्पशन क्या है, नो हीट लॉस। अगर नीचे से जितने वेपर्स आ रहे हैं उतने वेपर्स आपको ऊपर चाहिए तो जो भी डिस्टिलेशन कॉलम है उसके अक्रॉस कोई भी हीट लॉस नहीं होना चाहिए और इसके लिए हम उसे इंसुलेशन प्रोवाइड करते हैं। ओके, और कोई भी इंसुलेशन ऐसा नहीं है जो कि आपको हंड्रेड परसेंट इंसुलेशन देगा, लेकिन हम यहाँ पे एजम्पशन के तौर पर ये मान रहे हैं कि डिस्टिलेशन कॉलम से कोई भी हीट लॉस नहीं होगा। और दूसरा एक एजम्पशन हम यहाँ पे ये कर रहे हैं कि नो हीट ऑफ मिक्सिंग, मतलब जब नीचे से वेपर्स इस लिक्विड पूल में एंटर करेंगे तो उस केस में जो भी मिक्सिंग होगा वहाँ पे कोई भी हीट लॉस नहीं होगा, ताकि जितने अमाउंट ऑफ वेपर्स इस ट्रे में एंटर कर रहे हैं उतने अमाउंट ऑफ वेपर्स हमें ट्रे से आउटलेट में मिलेंगे। समझ रहे हो? ओके, उसके बाद McCabe Thiele Method के स्टेप्स क्या है वो हम देखते हैं। देखो, सबसे पहला स्टेप क्या है, take a graph paper and mark zero to one on X and Y axis. उसके बाद आपको क्या करना है, प्लॉट वीएलई करो। उसके बाद mark feed concentration and location X F. उसके बाद mark desired product concentration X D and X W. उसके बाद draw operating line for rectifying section and stripping section. उसके बाद draw triangles between operating lines and VLV curve. And last step आपको करना है find out number of ideal trays based on ideal stages. जैसे कि मैंने पहले स्लाइड में भी आपको बताया, कभी-कभी number of ideal trays ideal stages से मैच नहीं करती, आइडियल ट्रेस कभी-कभी आइडियल स्टेजेस से कम भी हो सकती, तो उसका एजम्पशन कैसे करना है और आपको कैसे आइडियल ट्रेस कैलकुलेट करना है वो हम लास्ट स्टेप में देखेंगे। क्लियर है? चलो अब हम एक एक स्टेप डिटेल में देखते हैं। सबसे पहला स्टेप देखो, take a graph paper and mark zero to one on X and Y axis. देखो हमारे पास एक बाइनरी मिक्सचर है। ओके, बाइनरी मिक्सचर का बॉइलिंग पॉइंट डायग्राम हमने देखा था। बॉइलिंग पॉइंट डायग्राम में कैसे था, यहाँ पे जो भी कॉन्सेंट्रेशन रहेगा वो कंप्लीटली लो वोलेटाइल कंपोनेंट का रहेगा। क्यों? क्योंकि एक्स एक्सिस पे हम ले रहे हैं मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन। अब जब मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का मोल फ्रैक्शन जीरो है, इसका मतलब जो भी कॉन्सेंट्रेशन होगा, जो भी मोल फ्रैक्शन होगा वो लो वोलेटाइल कंपोनेंट का होगा। और एकदम राइट साइड में अगर आप देखते हो तो मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन वन है, जिसका मतलब हंड्रेड परसेंट मोर वोलेटाइल कंपोनेंट है, तो लो वोलेटाइल कंपोनेंट जीरो होंगे। इसका मतलब यहाँ पे कंप्लीटली मोर वोलेटाइल कंपोनेंट है। अब इसीलिए यहाँ पे जो पॉइंट आपको मिलेगा वो आपका रहेगा boiling point of लो वोलेटाइल कंपोनेंट, और यहाँ पे जो पॉइंट आपको मिलेगा वो रहेगा boiling point of more volatile component, और इसके बीच में आपको मिलेगा बबल पॉइंट। क्लियर है? अब अगर आप McCabe Thiele Method में देखते हो तो आपको एक ऐसा कर्व मिलता है। वो किस हिसाब से ड्रॉ किया जाता है, देखो सबसे पहले आप मान लो कि यहाँ पे जो भी मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन है वो है 0.2। ओके, जैसे जैसे आप ऊपर जाओगे वैसे वैसे आप इस कर्व को इंटरसेक्ट करोगे। देखो बॉइलिंग पॉइंट कर्व में क्या रहता है, यहाँ पे लिक्विड कॉन्सेंट्रेशन रहता है, यहाँ पे लिक्विड प्लस वेपर रहता है और सबसे ऊपर वेपर्स रहते हैं। अब देखो जब 0.2 कॉन्सेंट्रेशन लिक्विड फेज में था तब वेपर फेज में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन कितना रहेगा, वो रहेगा 0.65। समझ लो, मतलब जब लिक्विड फेज में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन 0.2 है उस केस में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का वेपर फेज में कॉन्सेंट्रेशन 0.6 या फिर 0.65 रहेगा। यहाँ पे 0.65 है तो हम 0.65 को यहाँ पे मार्क करते हैं। उसके बाद जब मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन 0.4 रहेगा तो उस केस में वेपर फेज में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन होगा 0.82। ओके, इसका मतलब जब 0.4 रहेगा तो 0.82। क्लियर है? उसके बाद जब मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन लिक्विड फेज में 0.6 रहेगा तो उस केस में वेपर फेज में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन होगा 0.9। समझ रहे हो? यहाँ पे 0.9। जब मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का लिक्विड फेज में कॉन्सेंट्रेशन 0.8 रहेगा उस केस में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का वेपर फेज में कॉन्सेंट्रेशन रहेगा 0.95। ओके, 0.8 जब रहेगा 0.95, समझ रहे हो? और ये कर्व अब बनेगा इस तरह से, समझ रहे हो? इसीलिए जो भी आपका VLE curve McCabe Thiele method में आपको मिलता है वो इस प्रकार का मिलता है, समझ रहे हो? ओके, और यहाँ पे एक तक हम इसलिए लिखते हैं क्योंकि जो भी मोल फ्रैक्शन है वो कभी भी एक से बड़ा नहीं होता, समझ रहे हो? एक मतलब 100% कॉन्सेंट्रेशन है उस कंपोनेंट का। ओके, अब दूसरा स्टेप हम देखते हैं। दूसरा स्टेप क्या है, प्लॉट वीएलई कर्व। देखो वीएलई कर्व प्लॉट करने के लिए आपके पास दो मेथड है।
पहले मेथड मतलब क्या है, आपको यक्स और वाई की वैल्यूज डायरेक्टली दी गई है। मतलब जब मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन लिक्विड फेज में जीरो रहेगा, उस केस में वेपर फेज में मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन जीरो रहेगा। अगर 0.1 है तो उस केस में, जैसे कि देखो मैंने पिछले स्लाइड में भी आपको दिखाया था, जब 0.2 है तब 0.65 है, ओके 0.65। जब 0.4 है तो उस केस में था 0.8, ओके 0.8, और वही पॉइंट्स हमें यहाँ पे मार्क करने हैं और ऐसे आप वीएलई कर्व प्लॉट कर सकते हो। दूसरा एक मेथड आपके पास है रिलेटिव वोलेटिलिटी के बेसिस पे। मान लो आपके पास जो भी बाइनरी मिक्सचर है उसका रिलेटिव वोलेटिलिटी 2 है। अब रिलेटिव वोलेटिलिटी अगर आप 2 पुट करते हो और x की वैल्यू आप एज्यूम करते हो 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, मतलब यहाँ पे अगर आप 2 पुट करते हो इसका मतलब 2 into zero point one divided by one plus two minus one into zero point one, समझ रहे हो? इसका मतलब क्या है, 0.2 divided by one plus zero point one, okay. इसका आंसर आपका रहेगा 0.2 डिवाइडेड बाय 1.1 जो कि रहेगा 0.18, मतलब y is equal to zero point one eight. जब x आपका 0.1 है तो उस केस में y आपका 0.18 है। अब x आपका 0.1 है, y आपका 0.18 रहेगा। उसी प्रकार आप ये जो भी पॉइंट्स हैं वो आप कैलकुलेट करोगे और इस प्रकार से आपको अलग-अलग पॉइंट्स मिलेंगे। जब आप उसे ज्वाइन करते हो तब आपको दूसरे मेथड से भी वीएलई कर्व प्लॉट कर सकते हो। क्लियर है वीएलई कर्व आपको कैसे प्लॉट करना है? ओके, उसके बाद तीसरा स्टेप क्या है, देखो तीसरा स्टेप आपका है mark feed concentration and location. देखो अगर आप डिस्टिलेशन कॉलम कंसिडर करते हो तो उसमें यहाँ से फीड आ रहा है जिसमें मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन एक्सएफ है और जो टॉप में है वहाँ पे आपको डिस्टिलेट मिल रहा है जो डी अमाउंट में आपको मिल रहा है और उसमें मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन एक्स डी है। और जब आप बॉटम में कंसिडर करते हो तब आपको बॉटम प्रोडक्ट डब्ल्यू में मिल, डब्ल्यू अमाउंट में मिल रहा है और उसमें जो भी मोर वोलेटाइल कंपोनेंट का कॉन्सेंट्रेशन है वो एक्स डब्ल्यू है। तो जो फीड लाइन है उसका इक्वेशन आप कैसे डिराइव कर सकते हो? देखो अगर आप डिस्टिलेशन कॉलम के across overall material balance apply करते हो तब आपको क्या इक्वेशन मिलेगा, F is equal to D plus W. और जब आप कंपोनेंट बैलेंस अप्लाई करते हो आपको इक्वेशन मिलेगा F into X F is equal to D into X D plus W into X W. समझ रहे हो? ओके, अब हमने यहाँ पे क्या किया है, जो भी आपको फर्स्ट इक्वेशन से W की वैल्यू मिलेगी, इसका मतलब W is equal to, जब आप इस D को लेफ्ट साइड में ट्रांसफर करोगे तब आपको मिलेगा W is equal to F minus D। Clear है, वो हमने यहाँ पे पुट किया है। देखो तो हमारा इक्वेशन कैसे चेंज होगा, F into X F is equal to D into X D plus F minus D into X W. Clear है। अब हम क्या करते हैं, ये जो भी D into x D है उसके लिए ये पूरा इक्वेशन चेंज कर लेते हैं। हमने क्या किया है, ये d इंटू एक्स डी उसी पोजीशन पे रखा है और f into x F से जब f minus D X W का टर्म आप लेफ्ट साइड पे ट्रांसफर करोगे तब ये अंदर के टर्म्स चेंज करके आपको d minus F into X W, ये कैसे आ गया देखो, जब आप ये प्लस साइन है वो उधर शिफ्ट करोगे तब आपका minus F minus D into W बनेगा। तो ये माइनस से जब आप अंदर मल्टीप्लाई करोगे तब आपका क्या बनेगा, d minus F into X W. Clear है, वो हमने यहाँ पे लिखा है। अब ये जो भी कंप्लीट इक्वेशन है उसको अगर आप एफ से डिवाइड करते हो तब आपको क्या मिलेगा, d by F into X D is equal to, ये एफ एफ कैंसिल हो जाएगा और d by F minus one D into X W, मतलब डिवाइडिंग बाय एफ। अगर आप टोटल इक्वेशन को एफ से डिवाइड करते हो तब आपको ये इक्वेशन मिलेगा। अब इस इक्वेशन से अगर आप एक्स डी की वैल्यू फाइंड आउट करते हो तो आपको क्या इक्वेशन मिलेगा, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो जो भी डी बाई एफ है उसको आपको राइट साइड में शिफ्ट करना पड़ेगा, तब आपको इक्वेशन मिलेगा। इस एक्स एफ को डी बाई एफ से डिवाइड करना पड़ेगा, तो हमने यहाँ पे किया है। उसके बाद ये d by F minus one divided by D by F, clear है, इंटू एक्स डब्ल्यू। ये इक्वेशन कैसे आया आपको समझ में आ गया। ओके, अब अगर आप इस इक्वेशन को ध्यान से देखोगे तब आपको यहाँ पे एक बात पता चल सकती है। देखो ये इक्वेशन स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन है, y is equal to m x plus c। यहाँ पे y क्या है, एक्स डी है, m क्या है, d f minus one divided by d f, और ये एक्स डब्ल्यू मतलब x है और इंटरसेप्ट है x f divided by d by f. Clear है, ये वैल्यूज कहाँ से आ गई। ओके, जब आप डिस्टिलेशन कॉलम का डिजाइन करोगे तब आपको कितना प्रोडक्ट का फ्लो रेट चाहिए वो आपको पता है, जो कि डी है। आपके पास फीड फ्लो रेट कितना है वो आपको पता है, यहाँ पे भी डी है, यहाँ पे भी एफ है, ये दोनों आपको पता है। उसके बाद जो भी mole fraction of more volatile component in feed है वो आपको पता है। उसके बाद डी पता है, एफ पता है। अब ये सब वैल्यूज आपको पता है, तो आपको यहाँ पे फीड का जो भी स्लोप है वो पाथ कैलकुलेट आप कर सकते हो, या फिर जो भी इंटरसेप्ट है वो आप कैलकुलेट कर सकते हो। और इस हिसाब से ये अलग-अलग फीड की लाइंस यहाँ पे बनेगी। यहाँ पे मैंने अलग-अलग फीड के कंडीशंस लिखी है। देखो, अगर आपके पास कोल्ड फीड है तो जो भी फीड लाइन रहेगा वो कैसे रहेगा, इसके लिए आप ये पॉइंट्स याद रख सकते हो। देखो, अगर कोल्ड फीड है तो Q should be greater than 1, इसका मतलब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये आपका फीड पॉइंट रहेगा और फीड पॉइंट में जो भी Q की वैल्यू रहेगी वो यहाँ पे 1 रहेगी और यहाँ पे 0 रहेगी। आप ऐसे याद रख सकते हो। ओके, अगर सैचुरेटेड लिक्विड है तो उस केस में Q is equal to 1 होगा। यहाँ पे अगर कोल्ड फीड है तो Q should be greater than 1, इसका मतलब यहाँ पे 1 है तो एक से बड़ा तो इधर आएगा, ये आपका कोल्ड फीड होगा, समझ रहे हो। उसके बाद पार्शियली वेपराइज्ड अगर है तो वो 0 और 1 के बीच में रहेगा, तो यहाँ पे पार्शियली वेपराइज्ड आएगा। और सैचुरेटेड अगर रहेगा तो Q is equal to 0 है, इसका मतलब ये सैचुरेटेड के लिए है। और सुपर हीटेड के लिए अगर है तो Q should be less than 0, इसका मतलब 0 के नीचे, तो ये रहेगा सुपर हीटेड। मतलब अगर आपके केस में सैचुरेटेड लिक्विड है तो उसको सिर्फ लैटेंट हीट देना पड़ेगा, तो वो हम Q is equal to 1 से डिफाइन करेंगे। उसके बाद अगर कोल्ड फीड है तो जो भी लैटेंट हीट है उससे ज़्यादा हीट आपको देना पड़ेगा ताकि उसका सेंसिबल हीट भी बढ़े, समझ रहे हो। ओके, उसके बाद अगर पार्शियली वेपराइज्ड है, ओके, तो उस केस में जो भी Q की वैल्यू रहेगी वो 0 और 1 के बीच में रहेगी। अगर सैचुरेटेड वेपर्स है, इसका मतलब वो ऑलरेडी वेपराइज्ड स्टेट में है, तो उसे कोई भी हीट देने की आपको ज़रूरत नहीं है, इसीलिए Q is equal to 0 हमने लिखा है। अगर सुपर हीटेड वेपर्स है तो ऑलरेडी उसमें हीट एक्सेस अमाउंट में है, इसीलिए वो रिमूव करना पड़ेगा और Q should be smaller than 0। Clear है कैसे आप ये पॉइंट्स कैलकुलेट कर सकते हो। और उसके बाद अगर आपको एग्जैक्ट फीड लोकेशन चाहिए, मतलब लाइन, अभी देखो यहाँ पे हमने क्या लिखा है, Q should be 0 to 1 के बीच में होना चाहिए। अब 0 टू 1 के बीच में किधर भी हो सकता है वो लाइन, तो लाइन एग्जैक्टली किधर होगा वो अगर आपको कैलकुलेट करना है तो उसके लिए आपको ये फीड लाइन का इक्वेशन यूज़ करना पड़ेगा, जहाँ पे आपको इस लाइन का स्लोप मिल सकता है या फिर इंटरसेप्ट मिल सकता है। दोनों में से एक वैल्यू आप कैलकुलेट करके अगर आप इंटरसेप्ट कैलकुलेट करते हो तो इंटरसेप्ट मान लो आपको यहाँ पे मिलता है, तो उस केस में आपका जो भी फीड लाइन रहेगा वो इस प्रकार रहेगा, समझ रहे हो। और अगर इसका स्लोप आप कैलकुलेट करते हो ना तो वो स्लोप इस इक्वेशन में d by F minus one divided by D F, d by F की जो वैल्यू रहेगी ना उसके इक्वल रहेगा। समझ रहे हो कैसे आपको फीड लाइन ड्रॉ करना है। ओके, उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है mark desired product concentration X D and X W. जो भी एक्स डी वैल्यू है एंड एक्स डब्ल्यू वैल्यू है वो हम डायगोनल पॉइंट पे रिप्रेजेंट करते हैं। वो डायगोनल पॉइंट पे इसलिए रिप्रेजेंट करते हैं क्योंकि हम ये एज्यूम करते हैं कि यह हमारा एजोट्रोपिक पॉइंट है और इसके आगे हमें सेपरेशन नहीं चाहिए, समझ रहे हो। मतलब जो भी हमारा डिजायर्ड सेपरेशन है उसके आगे उस डिस्टिलेशन कॉलम से सेपरेशन ना हो। ओके, अब ये आप कैसे प्रूव कर सकते हो? देखो, कोई भी पॉइंट अगर डायगोनल लाइन पे है तो उसका मतलब है वहाँ पे y is equal to x है, और हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे यह एजोट्रोपिक पॉइंट हो, इसका मतलब जो भी रिलेटिव वोलेटिलिटी होगी वो वन होगी। अगर आप ये अल्फा की वैल्यू ऊपर वाले इक्वेशन में पुट करते हो तो क्या होगा, y is equal to x divided by one plus zero into x, इसका मतलब y is equal to x, clear है। और इसीलिए यह आपका एजोट्रोपिक पॉइंट रहेगा, इसलिए जो भी x D and x W की वैल्यू है वो आपको डायगोनल लाइन पे प्लॉट करना है, क्लियर है। ओके, उसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेप है draw operating line for rectifying and stripping section. देखो, रेक्टिफाइंग सेक्शन के लिए जो भी ऑपरेटिंग लाइन है उसका इक्वेशन हमने पिछले वीडियो में डिराइव किया था। अगर आपको याद होगा तो वो इक्वेशन था y is equal to r divided by r plus one into x plus x d divided by r plus one. अब इस इक्वेशन को भी अगर आप देखते हो तो ये इक्वेशन आपको मिलेगा y is equal to m x plus c के फॉर्म में। यहाँ पे m क्या है, स्लोप है जो कि r divided by r plus one है, और इंटरसेप्ट क्या है, x d divided by r plus one. और आपका जो भी कर्व स्टार्ट होगा, operating line for rectifying section start होगा, वो आपका एक्स डी पॉइंट से होगा। Okay, X D comma X D point से वो स्टार्ट होगा, और वो इधर कहाँ पे आएगा वो आप डिफाइन करोगे इस इंटरसेप्ट से या फिर इस लाइन के स्लोप से। ये आपको दोनों क्वांटिटीज इस ऑपरेटिंग लाइन के इक्वेशन से मिलेंगी। अगर आप यहाँ से इंटरसेप्ट फाइंड आउट करते हो X D divided by R plus one, तो आपको ये पॉइंट मिल जाएगा, और अगर ये दोनों पॉइंट आप कनेक्ट करते हो तो आपको जो लाइन मिलेगी उसका स्लोप अगर आप मेजर करते हो तो आपको वो r divided by r plus one के इक्वल मिलेगा, समझ रहे हो। या फिर आप स्लोप पहले कैलकुलेट करते हो, लाइन ड्रॉ करते हो, तो भी आपको जो इंटरसेप्ट मिलेगा वो आपको X D divided by R plus one मिलेगा। ओके, अब आपके लिए दो लाइंस फाइनल हो गई। देखो ये एक आपका फीड लाइन फाइनल हो गया जो कि हमने पहले देखा था, और ये Rectifying Section का लाइन भी आपका फाइनल हो गया। अब जो Stripping Section है उसके लिए हमारे पास इक्वेशन है y is equal to L divided by L minus W into X minus W into X W divided by L minus W. यहाँ पे ये L L by L minus W क्या है, एम है, मतलब स्लोप है उस लाइन का, और W into X W divided by L minus W वो इंटरसेप्ट है उस लाइन का। ओके, अब इस केस में देखो यहाँ पे आपको ये अलग से कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपको ये पॉइंट ऑलरेडी मिल चुका है एक्स डब्ल्यू, और जो भी आपका सेपरेशन होगा वो फीड ट्रे से होगा। इसके लिए जो भी फीड ट्रे का इंटरसेक्शन पॉइंट है Rectifying Section के ऑपरेटिंग लाइन से, वहाँ तक आप उसे जोड़ दो। तो अगर आप इसका स्लोप आप कैलकुलेट करते हो तो आपको मिलेगा L divided by L minus W, और अगर आप इसका इंटरसेप्ट देखते हो तो ये नीचे आएगा, मतलब ये जीरो से नीचे आएगा, इसलिए यहाँ पे ये माइनस आ गया है। क्लियर है? और उसका वैल्यू आपको W into X W divided by L minus W मिलेगा। क्लियर है? ऑपरेटिंग लाइन कैसे ड्रॉ करना है Rectifying Section का और Stripping Section का। ओके, उसके बाद जो भी आपने ऑपरेटिंग लाइंस ड्रॉ किए हैं, अब उनके बीच में आपको ट्रायंगल्स प्लॉट करने। देखो अब पहले आपका कर्व कैसे था, ये आपका Stripping Section का ऑपरेटिंग लाइन था जो कि आगे एक्सटेंड हो रहा था, और जो भी Rectifying Section का लाइन था वो ऐसे आगे एक्सटेंड हो रहा था। अब इन सबको आपको रिमूव करना है और आपको सिर्फ इतना ही रखना है जहाँ पे आपको ये पता चले कि ये आपका इंटरसेक्शन पॉइंट है जो कि फीड पॉइंट रहेगा। ओके, और अगर आपको Number of stages calculate करने तब आप यहाँ पे ट्रायंगल्स बनाओगे। ये आपका एक्सडी का पॉइंट था, जहाँ जहाँ जितना आपको सेपरेशन चाहिए वहाँ से लेके एक हॉरिजॉन्टल लाइन, एक वर्टिकल लाइन, एक हॉरिजॉन्टल लाइन, एक वर्टिकल लाइन। ये जो भी लाइंस है देखो मैं कहाँ से ड्रॉ कर रहा हूँ, जो भी वेपर लिक्विड इक्विलिब्रियम कर्व है वो और Rectifying Section का या फिर Stripping Section का ऑपरेटिंग लाइन है इसके बीच में। ओके, अब देखो अगर मान लो आपका ये पॉइंट इस लाइन को टच हो जाता है, मतलब अगर आप जो भी ट्रायंगल्स बनाते हो वो डायगोनल लाइन के साथ बनाते हो तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा। अगर आप डायगोनल लाइन से टच करते हो इसका मतलब है वो एजोट्रोपिक पॉइंट है और उसके आगे सेपरेशन नहीं होगा। यहाँ पे अगर आप देखते हो ना तो हमने यहाँ पे डायगोनल लाइन को टच किया है, इसका मतलब आगे सेपरेशन नहीं हो सकता है, इसीलिए हम इधर ही रुकते हैं।
जब तक हम इस ऑपरेटिंग लाइन पे रुक रहे थे तब तक हम और एक स्टेज लेना पड़ रहा था, लेकिन जब हम इस डायगोनल पॉइंट पे मिल जाते हैं इसका मतलब ये आपका एजोट्रोपिक पॉइंट है और इसके आगे सेपरेशन नहीं होगा। इसीलिए जैसे ही आपका एक्स डब्ल्यू का पॉइंट खत्म होता है और आप डायगोनल लाइन को टच करते हो तब वहाँ से आपको आगे ट्रायंगल्स ड्रॉ नहीं करने हैं, समझ रहे हो। इसका मतलब यहाँ पे आपको कितने स्टेजेस लगेंगी, one two three four, total four number of stages लगेंगी सेपरेशन के लिए। क्लियर है। अब नंबर ऑफ स्टेजेस से नंबर ऑफ ट्रेज कैसे फाइंड आउट करनी है वो हमारा है सातवां स्टेप। देखो हमने पहले भी डिस्कस किया था, वो डिपेंड करता है आपका जो भी डिस्टिलेशन कॉलम है उसमें किस प्रकार का अरेंजमेंट है। मतलब हर एक डिस्टिलेशन कॉलम में आप एक कंडेंसर देते हो और एक रीबॉयलर देते हो, ओके। और जो भी कंडेंसर और रीबॉयलर है वो दो टाइप के आते हैं, एक तो पार्शियल रहते हैं और टोटल रहते हैं। पार्शियल कंडेंसर मतलब क्या, वेपर और लिक्विड का मिक्सचर रहेगा। पार्शियल रीबॉयलर मतलब क्या, वेपर और लिक्विड का मिक्सचर रहेगा। और टोटल कंडेंसर मतलब जितने भी वेपर्स आएंगे वो सब लिक्विफाई हो जाएंगे और टोटल रीबॉयलर में जितने भी लिक्विड आएंगे वो टोटल वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे, समझ रहे हो। और जब ये पार्शियल कंडेंसर आप कंसिडर करते हो वहाँ पे आपको वेपर लिक्विड मिक्सचर मिल रहा है। जब पार्शियल रीबॉयलर आप कंसिडर करते हो तब आपको वेपर लिक्विड मिक्सचर मिल रहा है। और अगर आप ट्रे भी कंसिडर करते हो तो ट्रे में आपको क्या मिल रहा था, वेपर लिक्विड का मिक्सचर मिल रहा था, समझ रहे हो। मतलब ये रीबॉयलर जो है वो एक ट्रे की तरह ही बिहेव कर रहा है। इसीलिए जब भी आपके केस में पार्शियल कंडेंसर या फिर पार्शियल रीबॉयलर आता है तो आपको उसे एक ट्रे कंसिडर करना पड़ेगा, समझ रहे हो। और इसीलिए उस केस में आपके ट्रेस की क्वांटिटी कम हो जाएगी। अब देखो यहाँ पे अलग-अलग केसेस आपकी बनेंगी। पहला केस क्या होगा, जब आपके केस में टोटल रीबॉयलर और टोटल कंडेंसर है, उस केस में कंप्लीट वेपर्स लिक्विफाई हो रही है और कंप्लीट लिक्विड जो भी है वो वेपराइज हो रही है, ओके। इसीलिए कोई भी रीबॉयलर या फिर कंडेंसर आपका ट्रे की तरह बिहेव नहीं करेगा। इसीलिए जितने भी प्लेट्स होगी वो number of stages minus zero, इसका मतलब पिछले केस में हमारे फोर स्टेजेस आ गई थी तो यहाँ पे नंबर ऑफ प्लेट्स फोर लगेगी, क्लियर है। उसके बाद अगर पार्शियल रीबॉयलर और टोटल कंडेंसर है या फिर टोटल रीबॉयलर और पार्शियल कंडेंसर है, इसका मतलब एक आपका या एक तो कंडेंसर या फिर रीबॉयलर प्लेट की तरह बिहेव कर रहा है, इसका मतलब नंबर ऑफ प्लेट्स जो रहेगी वो नंबर ऑफ स्टेजेस से एक कम रहेगी, क्लियर है। इसीलिए इस केस में आपको नंबर ऑफ ट्रेस तीन लगेगी, समझ रहे हो।
तीन ट्रेज लगेंगी और एक रिबॉयलर रहेगा या फिर एक कंडेंसर रहेगा। ऐसे टोटल चार स्टेजेस आपके बनेंगी, समझ रहे हो। और उसके बाद तीसरा केस एक है जहाँ पे पार्शियल रिबॉयलर है और पार्शियल कंडेंसर है। ओके, पार्शियल रिबॉयलर और पार्शियल कंडेंसर, इसका मतलब दोनों जगह पे आपको वेपर और लिक्विड का मिक्सचर मिल रहा है। इसका मतलब रिबॉयलर भी और कंडेंसर भी एक ट्रे की तरह बिहेव कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो भी प्लेट्स लगेगी वो number of stages minus two, मतलब फोर स्टेजेस माइनस टू मतलब एक रिबॉयलर और एक पार्शियल कंडेंसर। इसका मतलब यहाँ पे दो नंबर ऑफ आइडियल प्लेट्स लगेगी, समझ रहे हो। हर केस में नंबर ऑफ आइडियल प्लेट्स जो लग रही है वो डिफरेंट लग रही है, जो कि हमने पहले स्लाइड में डिस्कस किया था। क्लियर है McCabe Thiele Method से नंबर ऑफ ट्रेज या फिर नंबर ऑफ स्टेजेस कैसे कैलकुलेट करना है। ओके, आज की इस वीडियो में हम यहीं पे रुकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ लो। ओके, चलो, thank you, all the best.
Payos. Learn the smarter way.